हेलो दोस्तों, उम्मीद करता हूं सब बहुत बढ़िया होंगे और अपनी तैयारियों में लगे होंगे। क्लियर? सो, तैयारी को रिफाइन करने के दो तीन तरीके हैं मेरे पास। सबसे पहला, सबसे पहले आप क्या करो, अपने बेसिक्स को क्लियर कर लो। ठीक है, देखो मैं दो ही चीजों पे काम करता हूं, एक बेसिक्स और दूसरा हो गया मेरा कॉन्सेप्ट की क्लियरिटी। अगर ये दो चीजें आपके पास है ना तो आपको कोई नहीं रोक सकता किसी भी एग्जाम को क्रैक करने से। ठीक है, आप देख ही सकते हैं हमारे पास UPSC CSAT 2018 का एक पार्ट हो चुका है और सेकंड पार्ट की हमारी तैयारी में है। क्लियर? बट उसके पहले मैं दो तीन चीजें अभी भी डिस्कस करूंगा कि जिन बच्चों ने, मैं हर सेशन में बोलता हूं, हर सेशन में, क्यों? क्योंकि मैं डरता हूं सिचुएशन से जो पिछले साल बच्चों ने, या सॉरी पिछले साल, इसी साल, पिछले साल नहीं, पिछले साल के एग्जाम में कहना सही होगा, इस साल बच्चों ने फेस की वो डीमोटिवेशन की हमसे नहीं हो रहा सर, कैसे करेंगे, एंड में जीएस का प्रेशर इतना ज्यादा है, वो क्यों फेस करना, ये आप लोग जान के कर रहे हो काम। अब फिर एंड में जो सिचुएशन क्रिएट होगी ना उसके जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ आप खुद होंगे, कोई आपकी हेल्प नहीं कर पाएगा। मेरी बात ध्यान से सुन लो, अभी बता रहा हूं, फिर मुझे मत कहना कि सर आपने ये क्या किया। ठीक है, क्योंकि एंड में जब होगा ना मैं साफ कह दूंगा इतने टाइम में कैसे करोगे तैयारी, फिर मेरे को मत कहना कि सर कैसे तैयारी करें, क्योंकि उस टाइम वो सिचुएशन क्रिएट ना हो जाए कि ना इस पार ना उस पार, बीच में नैया हमारी हो और ना हम इस पार लग पाएंगे ना उस पार लग पाएंगे। ठीक है, मैं अभी भी हर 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 वीडियो में चेतावनी दे रहा हूं आपको कि तैयारी कर लो शुरू, तैयारी कर लो शुरू, तैयारी कर लो शुरू। जो बच्चे समझ रहे हैं, अब सीरियस हो रहे हैं, वो इन सेशंस को भी देख रहे हैं, लाइक भी कर रहे हैं, कमेंट भी कर रहे हैं, शेयर भी कर रहे हैं, और वो मेरे साथ बैच में जुड़ भी रहे हैं जो अर्ली सी सेट बैच है, जिसमें मिनिमम हमारा टारगेट 100 प्लस मार्क्स का है। समझ रहे हैं मेरी बात, 100 प्लस मार्क्स मतलब 60-70 पे नहीं अटकना, हमें हमें 66 नंबर की उस लड़ाई में नहीं होना, 70-80 की लड़ाई में नहीं होना। बड़े सारे कह रहे हैं कि ले लेंगे 80 नंबर आसान होते हैं, नहीं, कुछ आसान नहीं होता। जब तक करोगे नहीं जब तक कुछ आसान नहीं है। ठीक है मेरी बात, वही घिसे पिटे क्वेश्चन है, वही करवाया जा रहा है, बट एक्चुअल मटेरियल ये है आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। समझ गए? टॉप 5 सीरीज हमारी चली रही है, उसमें मैं डिफरेंट क्वेश्चन लेके आ रहा हूँ अपार्ट फ्रॉम this, क्योंकि ये क्वेश्चन तो मैं करवा ही रहा हूँ, मैं नहीं चाहता कि इसका कोई भी क्वेश्चन वहां पे रिपीटेड हो, तो वो एक अलग कॉन्सेप्ट के क्वेश्चन है, वो एक अलग के हैं। अब आपको करना क्या होगा कि आपका सी सेट बहुत ईजिली क्रैक हो जाए, आपको मेरे साथ जुड़ना पड़ेगा। आप देख रहे हो एक से एक बढ़िया सोल्यूशन लेके आ रहा हूँ, आपको पसंद भी आ रहे हैं, बच्चे बोलते हैं कि सर बढ़िया सोल्यूशन है। ठीक है, जो ऑलरेडी बच्चे एनरोल्ड है वो भी देखते हैं, सब सबको पता चलता है। क्लियर? तो करना क्या होगा, देखो सबसे पहले आपको जुड़ना होगा मेरे साथ यहाँ।
क्यों जुड़ना होगा? सबसे पहले इस बैच के फीचर सुनकर आपको मतलब आनंदित भर जाओगे, एक आनंद की आपको होगी प्राप्ति। कैसे? देखो जरा ध्यान से सुनिएगा, what time से। सबसे पहली बात, इसकी टाइमिंग क्या है? तीन से साढ़े चार। ये आपका जो बैच है, ये जो आपका बैच है, ये आपके पास, तो ये जो आपका बैच है ना बेटा, ये ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों है। मतलब सर ऑनलाइन ऑफलाइन कैसे? मतलब अगर आप ऑफलाइन लगाना चाहें तब भी आप लगा सकते हैं, ऑनलाइन लगाना चाहें घर बैठ के जब भी लगा सकते हैं। कभी कोई लेक्चर रह गया, छूट गया, बारिश हो गई, टेक्निकल प्रॉब्लम है, नहीं आ पाए, कहीं जाना पड़ गया इमरजेंसी में, तो लेक्चर छूट गया, कैसे करेंगे? रिकॉर्डेड लेक्चर मिल तो रहा है आपको, और इससे ज़्यादा क्या चाहिए? ठीक है, देखिए इस बैच में क्या मिल रहा है आपको। सबसे पहली बात, वीकली चार दिन है, बढ़ भी सकता है आने वाले टाइम में, ठीक है, डिपेंडिंग अपॉन टोटल लेक्चर से 180 प्लस लेक्चर हैं, 180 प्लस लेक्चर मतलब 180 से ज़्यादा लेक्चर्स हैं, ठीक है। इसके अंदर 90 लेक्चर्स हैं, 50 आपके क्वांट के लेक्चर हैं, 25 आपके लॉजिकल के हैं और 15 आपके इंग्लिश के डेडिकेटेड लेक्चर हैं। और ये वो लेक्चर हैं जो आपको ऑनलाइन ऑफलाइन लाइव बैच मिल रहा है, मतलब अगर ऑफलाइन लगाएंगे तो वहाँ पे भी, और लाइव ये क्लासेस चलती हैं। क्लियर? एक्चुअली ये बैच है ना पाँच बजे तक है। आप कहोगे सर ये दो घंटे की क्लास या तो डेढ़ घंटा लिखे, वो भी बताऊंगा, थोड़ा सा सब्र रखिए। अब प्रीवियस ईयर लेक्चर कितने हैं? पंद्रह, इसके अंदर प्री रिकॉर्डेड आपको ये मिल रहे हैं। एमसीक्यू प्रैक्टिस सेशन कितने मिल रहे हैं आपको? Fifty plus. Live mentorship session कितने आपके? Thirty plus. तो ये आपको अलग से मिल रहे हैं, ये आपको अलग से मिल रहे हैं। नब्बे को छोड़ के जो आपको मटेरियल मिल रहा है इतना, इतने में तो मतलब पूरा सी सेट खत्म करवा देते जितने तो आपको रिकॉर्डेड लेक्चर्स मिल रहे हैं। क्लियर? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। अब आप कहोगे सर ये तीस मिनट का क्या खेल है? देखो मेरे पास जो आप लेक्चर आपको मिलता है, इसका क्या बेनिफिट है। सबसे पहली बात, बिल्कुल बेसिक टू एडवांस है, इस जीरो टू हीरो बैच बोल लो इसको। आपके पास वीकली शेड्यूल आता है, पहले ही आपको पता चल जाएगा कि इस वीक आपके अपकमिंग वीक में कौन कौन सी क्लासेस है आपकी, ठीक है। आपके पास हर लेक्चर के साथ लेक्चर पीडीएफ होगी, और ठीक है, मतलब वो पहले से ही पोर्टल पे अपलोडेड होगी लेक्चर के साथ कि यहाँ पे ये वीडियो पीडीएफ अपलोडेड है, कि ये क्वेश्चन मैं करवाने वाला हूँ, ठीक है, सेम डे आपको पता चल जाएगा। नंबर टू पे क्या आपके पास रिसोर्सेज। अब ये रिसोर्सेज क्या है? रिसोर्सेज चैप्टर का वो पार्ट होता है स्टूडेंट्स जहां पे हम उस चैप्टर की थ्योरेटिकल सारी नॉलेज देते हैं। नंबर तीन पे आपको मिलेगा डाउट सेशन या आप कह लो प्रैक्टिस शीट।
अब प्रैक्टिस शीट 30 मिनट हम इसी को डिस्कस करते हैं, जो यहाँ पे 30 मिनट बचे ना, इन्हीं डाउट्स को डिस्कस किया जाता है। और हर संडे आपका होता है, हर संडे होता है वीकली टेस्ट, मतलब वीकली किसका, जो हम चैप्टर कर चुके हैं। मतलब सपोज करो इस वीक मैंने टाइम एंड वर्क किया तो संडे को आपका टाइम एंड वर्क का टेस्ट होगा, ठीक है। और मंडे को सबसे पहले आते ही उस टेस्ट की डिस्कशन होगी, लाइव डिस्कशन, और वो जहां पे मैं टेस्ट अपलोड करूंगा पोर्टल पे, वहां पे वीडियो डलेगी उसकी, सो that कि अगर कोई बच्चा बाद में भी ज्वाइन करता है तो उसको उसका पूरा एसेस मिले, और जो वीकली टेस्ट हो चुका है उसकी पीडीएफ वहां पे अपलोडेड रहेगी ऑलरेडी, और वहां पे वो उसका सोल्यूशन भी वीडियो फॉर्म में देख सके कि कोई दिक्कत नहीं है, वरना अदरवाइज मैं तो हुई यहाँ पे डाउट के लिए। क्लियर? तो ये इस बैच की स्पेसिफिकेशंस है। मैंने पूरा इसलिए बताया क्योंकि बच्चों को भ्रम रहता है कि मुझे क्या क्या मिलने वाला है, और डेफिनेटली ये सब चीजें आपको मिलेंगी बिकॉज मैंने पूरी चीजें देख के अच्छी से की हैं। और अगर फिर भी कोई डाउट हो 9517771651 पे आप कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं, मैं आपके साथ जुड़ा हुआ हूँ। क्लियर? चलिए, और दूसरी बात है, हमारा व्हाट्सएप ग्रुप है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया, उसे भी आप ज्वाइन कर लीजिए। क्लियर? तो चलते हैं भाई 2018 के सेकंड पार्ट की तरफ और पहले क्वेश्चन की तरफ। बहुत अच्छा क्वेश्चन है कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री से। If x is between minus 3 and minus 1 and y is between 1 and minus 1, then x square minus y square lies between which of the following. देखो यार, मैं कोई नंबर लाइन नहीं ड्रॉ करने वाला, मैं सिंपल सिंपल बेसिक्स पर चलूंगा। X किसके बीच है भाई? माइनस थ्री एंड माइनस वन पे, तो x स्क्वायर किसके बीच होगा? नाइन एंड वन, है ना। स्क्वेयरिंग बोथ साइड्स कर दो, x स्क्वायर किसके बीच होगा? नाइन एंड वन। चलो y की बात देखते हैं, y किसके बीच है? Minus one and one, sorry ये है माइनस वन एंड वन, तो वाई स्क्वायर किसके बीच होगा? माइनस वन का स्क्वायर वन एंड वन, वन का स्क्वायर माइनस वन, माइनस वन का स्क्वायर वन। अब एक ही पॉइंट पे एक ही चीज मैक्सिमम मिनिमम नहीं हो सकती, तो यहां पे मुझे क्या करना पड़ेगा, y किसके बीच है? जीरो एंड वन, और इसको लिखने का सही तरीका क्या है, एक्स स्क्वायर किसके बीच है? वन एंड नाइन, ये एक और नौ के बीच में, और वाई स्क्वायर किसके बीच में? जीरो एंड वन। ये याद रखिए, ये समझने वाली चीज है, बिकॉज एक ही पॉइंट पे एक ही चीजें आपके पास क्या नहीं हो सकती, आपके पास मैक्सिमम और मिनिमम नहीं हो सकती है, पॉसिबल नहीं है। क्लियर? सो भाई अगर मैं x square minus y square की बात करूं, एक्स स्क्वायर माइनस ऑफ अगर मैं वाई स्क्वायर की बात करता हूं, तो यहां पे सबसे पहले क्या देखना पड़ेगा मुझे? हाँ जी, तो भाई नाइन माइनस जीरो नाइन, ये क्या होगी मैक्सिमम, और x square minus y square one minus one यानी जीरो, ये क्या होगी मेरे पास मिनिमम। तो क्या आंसर आ गया मेरा जीरो एंड नाइन। क्लियर? तो काफी अच्छा क्वेश्चन था, please like share and subscribe the channel इस क्वेश्चन के लिए। चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहे हैं, x and y are natural numbers other than one, then y is greater than x. देखो y ग्रेटर देन x दिया हो मुझे, Which of the following represent the largest number. देखो सिंपल सी बात है, y greater than x है, कोई भी दो वैल्यू उठा लो। उसने क्या अदर देन वन, मैंने ले लिया भाई y तीन है और x दो है, ठीक है। इसका मतलब उसने क्या है इनमें से कौन सा रिलेशन मैक्सिमम होगा, x इंटू वाई कितना हो गया तीन दूना छः, ये कितना हो गया x कितना हो गया दो बटे तीन, ये तो छोटा हो गया, ये कितना हो गया तीन बटे दो, ये भी छोटा है, और ये कितना हो गया तीन दो पाँच बटा छः, तो डेफिनेटली ये मेरा अच्छा आंसर है। तो नंबर सिस्टम के बड़े अच्छे क्वेश्चन है, ये ईजी क्वेश्चन है, क्योंकि बच्चे अक्सर गलती करते हैं तो एग्जामिनर को पता है क्या गलती करते हैं, ठीक है। चलिए, अब book seller sold a number of geography books text book at a rate of x per book, a plus two number of history books text book at rate of x plus two per book and a minus two number of mathematical text book at a rate of x minus two per book. What is the total sale? देखो सबसे पहली बात, अगर मैं टोटल सेल की बात करूं, टोटल सेल होगा क्या, sale in case one plus sale in case two plus sale in case three. Clear? देखो टोटल मनी मेरे पास कहां से आएगी, टोटल अगर मैं मनी की बात करूं किसी भी केस में, जनरल केस की बात कर रहा हूं, वो क्या होगा, बुक्स या number of books into price of one book, यही होगा। सिंपल केस मेरे पास यही बनने वाला है कि एक बुक का प्राइस कितना है इंटू नंबर ऑफ बुक्स, यही आएगा। तो केस नंबर वन के लिए क्या होगा भाई, ए नंबर ऑफ बुक्स है इंटू, ठीक है जी, और एक का प्राइस कितना है एक्स प्लस, सेकंड केस की बात करोगे नंबर ऑफ बुक्स कितनी है ए प्लस टू और इसका रेट कितना है भाई x plus two. Third case की बात करोगे a minus two into of x minus of two, ठीक है। चलो मल्टीप्लाई कर दो, ये क्या हुआ a into x plus of a x plus two a plus two x plus four plus a x minus two a minus two x plus four. देखिए भाई ये माइनस टू ए से minus two a cancel out हो गया, टू एक्स से माइनस टू एक्स, तो कितना बचा मेरे पास a x a x a x, three x plus चार और चार आठ, तो थ्री एक्स प्लस एट, यानी option number B is the right answer of this question. Clear? तो काफी अच्छा क्वेश्चन था, please like share and subscribe the channel. चलिए भाई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए अब bag contains 15 red balls and 20 black balls, तो 15 रेड बॉल्स है और 20 ब्लैक बॉल्स हैं।
यानी टोटल कितने मेरे पास, टोटल थर्टी फाइव बॉल्स हैं भाई अपने पास, ठीक है। Each ball is numbered either one two और थ्री, यानी हर एक बॉल पे एक या तो एक लिखा है या दो लिखा है या तीन लिखा है, ठीक है। Twenty percent of red balls are number one, इसका ट्वेंटी परसेंट कितना हो गया, तीन, यानी तीन बॉल किस नंबर के है भाई, एक नंबर के, थ्री बॉल्स एक नंबर के है। Forty percent of them are number three, यानी इसका फोर्टी परसेंट कितना होगा, पंद्रह चौके साठ, यानी छह बॉल्स, यानी छह number of balls number three है, ठीक है। बची हुई कितनी है, छह तीन नौ और छह पंद्रह, यानी छह बॉल्स यानी नंबर टू की होंगी। मुझे नहीं पता, मैं तो अभी सॉल्व कर रहा हूँ कि क्या करना है, मेरे को जो डेटा दिया वो मैं सबसे पहले वही लिख रहा हूँ, फिर एंड में देखेंगे क्या करना है, ठीक है। अच्छा जी, similarly among black ball forty five percent number two, देखो इसका फोर्टी फाइव परसेंट कितना हुआ, यानी नाइन बॉल्स कितने नंबर के है भाई, टू नंबर, ठीक है। And thirty percent number three, इसका थर्टी परसेंट कितना हुआ, छः, छः का नंबर कितना है मेरे पास, नंबर थ्री, तो बची हुई कितनी हुई, नौ छः पंद्रह और पाँच, तो पांच बॉल्स नंबर एक हुई। <coughs> चलो जी, अब वो क्या कह रहे हैं, a boy picked a ball at random, he wins if the ball is red and number three. इसका मतलब रेड नंबर थ्री कितनी है, रेड नंबर थ्री वाली बॉल्स कितनी है भाई, रेड नंबर थ्री छह बॉल्स हैं। And wins if ball is red and number three और if it is black and number one और टू, ब्लैक में नंबर वन और टू वाली कितनी है, नौ पाँच चौदह, नौ पाँच चौदह, ऐसा ही कुछ है, क्लियर। अब देखो वो क्या कहना चाह रहा है आपको, इसका मतलब मेरे पास क्या प्रोबेबिलिटी होगी भाई जीतने की, टोटल नंबर ऑफ बॉल्स कितनी है मेरे पास, देखो टोटल होगी थर्टी फाइव, ठीक है, और ये कितनी होगी, आर वाली छः नौ पाँच चौदह और छः बीस, तो पाँच चौके बीस, पाँच सत्तर पैंतीस, तो चार बटे सात ऑप्शन नंबर भी। बहुत इजी क्वेश्चन था, बट थोड़ी सी कैलकुलेशन पार्ट थी इसमें, बस इतना सा करना था आपको कि थोड़ी कैलकुलेशन थी इसमें, क्लियर। जल्दी से नोट कीजिए, नेक्स्ट पे चलेंगे, क्लियर। चलिए भाई, तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। ये है भाई बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जिसने दो हज़ार अठारह में थोड़ी सी धूम मचाई थी कि हाई ज्योमेट्री का क्वेश्चन है, ज्योमेट्री का क्वेश्चन है, कुछ नहीं था, सिर्फ लैंग्वेज समझ रहे थे क्वेश्चन की, हो गया था काम। देखो, two person A and B are running on a circular track, at the start B is ahead of A and their position make an angle of thirty degree. इसका मतलब क्या है समझो पहले क्वेश्चन में, सपोज करो यहाँ पे ए है, ये ए की पोजीशन और ये बी की पोजीशन, ठीक है। और सेंटर पे जो इनकी पोजीशन है ना, वो 30 डिग्री का एंगल बना रही है। सिंपल सी बात ये, ये ए है, ये बी है और इनके बीच का जो एंगल है वो 30 डिग्री अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन शुरू में। When A reaches the point diametrically opposite to the starting point, इसका मतलब ए जब यहां पहुंचता है the starting point he meets B, इसका मतलब इस पॉइंट पे मैं कह सकता हूं ए और बी दोनों यहां पे हैं, ठीक है। What is the ratio of speed of A and B? देखो मेरी बात सुनो, सबसे पहली बात ये क्वेश्चन है स्पीड टाइम एंड डिस्टेंस का, ज्योमेट्री को भूल जाओ थोड़ी देर के लिए। डिस्टेंस क्या होता है मेरे पास? स्पीड इंटू टाइम। देखो बेटा दो चीजें समझने वाली। सबसे पहली बात यह है कि डिस्टेंस की यहाँ पे टाइम कांस्टेंट है। अगर इस पॉइंट को मैं बोल लूं पॉइंट वन, इसको बोल लूं पॉइंट टू, इसका मतलब जितना टाइम ए को पॉइंट वन से, या देखो यहाँ दिखने रहा हो तो इस पॉइंट को मैं पॉइंट वन बोल रहा हूं और ये वाला जहां पे दोनों मिले इसको बी। मैं क्या कहना चाह रहा हूं कि जब ए वन से टू पे चला, उतनी देर में बी इस पॉइंट से इसको थ्री ले लो, पॉइंट थ्री से थ्री टू की तरफ आया, इसका मतलब दोनों ने समान समय चला है, मतलब दोनों बेसिकली सेम टाइम चले। तो जो डिस्टेंस का रेशो वो स्पीड का रेशो होगा, है ना। अब सुनो मेरी बात, अगर आप बात करूं, अगर आप 360 डिग्री चलोगे तो आप कितना डिस्टेंस कवर करोगे? टू पाई आर। एक चक्कर, सरकमफ्रेंस की बात कर रहा हूं मैं, एक चक्कर यानी एक डिग्री के लिए मैं कितना चलूंगा? Two pi r by three sixty. बात खत्म, यही छोड़ दो इसको। अगर मैं एक ही बात करूं, ए कितना चला है मेरे पास, देखो अगर वो डायमेट्रिकली ऑपोजिट आ गए, इसका मतलब सेमी सर्कल चला, यानी कितना 180 डिग्री। यानी अगर 180 डिग्री चला तो कितना चला होगा? 180 eighty into of two pi r by three sixty, यानी कितना टू पाई आर, यानी ए कितना चला होगा भाई? पाई आर चला होगा। रही बात है बी की, देखो बी ने क्या किया, बी कितना चला है, बी यहां से यहां चला, ये पूरा कितना है 180, तो ये कितना हुआ 150 डिग्री। तो ये कितना चला भाई 150 डिग्री, और 150 डिग्री के लिए क्या होगा? टू पाई आर बाय तीन सौ साठ इंटू एक सौ पचास डिग्री, तो ये कितना हो गया एक सौ अस्सी और पाँच, ये तो कितना हो गया पाँच बटा छः पाई आर. तो बी का डिस्टेंस कितना हो गया पाँच बटा छः पाई आर. बात ही खत्म हो गई अब तो। देखो।
चलो मैं डायग्राम को मिटा देता हूँ ताकि आप लोगों को हो चुका होगा तो खबर। अब देखिए, अब ए और बी को स्मार्टली लिखते हैं। अगर मैं ए का डिस्टेंस और बी का डिस्टेंस का रेशियो निकालूं, ए कितना चला मेरे पास पाई आर, और बी कितना चला है five by six pi r. तो आंसर कितना आ गया six ratio five, option number है। बिकॉज अगर distance is equal to speed into time होता है, अगर टाइम कांस्टेंट तो दो डिस्टेंस की रेशो वही किसकी रेशो, वही आपकी स्पीड की ratio. That was very interesting question, बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था। आउट ऑफ द बॉक्स नहीं बोलूंगा, बट थोड़ा सा थोड़ा सा थोड़ा सा अलग क्वेश्चन था नॉर्मल क्वेश्चन से। क्लियर? चले नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, प्लीज नोट कीजिए इसको। चलिए जी, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अच्छा क्वेश्चन है। A shopkeeper sells an article at 40 and gets X percent profit whenever he selling at 20%. He faces the same percentage of loss. Uh, what is the original cost price of the article? देखो कुछ नहीं है क्वेश्चन में, ये कॉस्ट प्राइस आ गया। ये मेरे पास पहले 40 में बेच रहा हूँ मैं, फिर कितने में बेच रहा हूँ 20 में। दो तीन चीजें कर सकते हो आप इसमें, क्या कर सकते हो बताओ, दो तीन चीजें क्या कर सकते हो बताओ मुझे, कैसे इसका आंसर जल्दी निकलेगा ये सोचना है हमने। चलिए सपोज करो सीपी आ गया, ठीक है, यहाँ पे पी का प्रॉफिट था और यहाँ पे पी का लॉस था, कुछ ऐसा ही। तो परसेंटेज या एक्स परसेंट लगा लो इसको, एक्स और एक्स परसेंट, ठीक है। तो प्रॉफिट क्या होगा मेरे पास, forty minus CP upon CP, कुछ ऐसे होना चाहिए। अच्छा लॉस क्या होगा मेरे पास, CP minus of twenty upon CP, क्या कुछ ऐसे होना चाहिए? सोच के देखो, कुछ ऐसे होना चाहिए, बिल्कुल जी। वो कह रहे हैं दोनों बराबर हैं, तो सीपी तो ये अगर बराबर है तो ये तो हटा ही दो, CP minus twenty is equal to forty minus of CP, तो two CP is equal to sixty, CP कितना आ गया थर्टी, ये कितना आ गया थर्टी, यही आंसर है। देखो सबसे अच्छा ना आप इसको यार ऑप्शन से कर सकते थे, ऑप्शन से करते जल्दी होता। देखो कैसे, अगर सीपी देखो चालीस से बीस से कम तो सीपी हो नहीं सकता, तो ये और ये तो हटा दो, तो आंसर कितना बचा तीस और चालीस, चालीस भी आंसर में आ ही नहीं सकता क्योंकि चालीस ऑलरेडी है, तो तीस ही बचा सिर्फ मेरे पास जो उनके बीच का है। समझ आ गई बात? तो थोड़ा सा दिमाग अगर यूज करेंगे तो जल्दी हो जाएगा क्वेश्चन। चलिए चलिए भाई, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसा क्वेश्चन अभी भी आ सकता है आपको, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यदि a person bought a refrigerator but two two eight double zero बाईस हज़ार आठ सौ with twelve point five percent interest compounded yearly. At the end of the first year he paid eight six five zero and at the end of second year nine one two five. How much will uh, he have to pay at the end of the third year to clear the debt? On triple nine zero, ten thousand, ten, five nine zero, eleven two five zero. ये मेरे पास ऑप्शन है। क्लियर? देखिए, उसने अगर पहले साल बाईस हजार आठ सौ का फ्रिज लिया, इसका देखो ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट का मतलब कितना हुआ, वन बाई एट हो गया। ठीक है जी, देखो ये कितना आएगा, आठ दूनी सोलह, सिक्स एट डबल जीरो बचा, ठीक है, अठ अटे चौंसठ, चार सौ बचा, तो अट्ठाईस अट्ठाईस सौ पचास आ गया। इसका मतलब मेरे पास जो पैसे थे ना, two two eight double zero plus two eight five zero हो गए। बट उसने क्या कर दिया, पहले साल कितने दे दिए, एट सिक्स फाइव जीरो, हाँ जी, क्या इतने दे दिए। अब ये कितना होगा देखो, ये हो गया पच्चीस छः सौ पचास minus of eight six five zero, तो ये सेवनटीन थाउजेंड हो गया। बाईस और चौबीस, आठ आठ सोलह पाँच, ठीक है। इसका मतलब अगर सेकंड ईयर में भी, अब ये फर्स्ट ईयर की बात खत्म होगी, सात सात और सत्तर हजार बच गए। सेकंड ईयर में क्या कर रहा है, सेवनटीन थाउजेंड का कितना दे रहा है वो, फिर एक बटे आठ, तो ये कितना हो गया, आठ दूनी सोलह, टू वन टू फाइव, हाँ जी टू वन टू फाइव बचा, यानी सत्रह हजार देने थे और टू वन टू फाइव का लग गया इंटरेस्ट। अगर टू वन टू फाइव का इंटरेस्ट बचा लग गया तो कितना बचा, उन्नीस हज़ार एक सौ दो सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस माइनस नाइन वन टू फाइव, तो दो साल के एंड में कितना बचा उसके पास, दस हज़ार ऐसे पैसे जो उसने अब देने हैं। क्लियर। अब इसका ट्वेल्व पॉइंट फाइव लगाओ, फाइव परसेंट कितना होएगा, बारह सौ पचास ऐड कर दो, ग्यारह हज़ार दो सौ पचास, ऑप्शन नंबर डी। क्लियर। तो इसको मैं डायरेक्ट फॉर्म में फॉर्मूले से नहीं करता, हमें इसको ईयरली वाइज लेके चलना। बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था। Please like share and subscribe the channel for this type of solutions. Clear. ये सारे के सारे मेरे पास दो हज़ार अठारह के क्वेश्चंस हैं जो कर रहा हूं मैं। पार्ट टू था, पार्ट वन हो चुका है, उसको भी देखिए। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, अगर है तो हमारे पास। चलिए चलिए नेक्स्ट है मेरे पास abhipedia micro courses. What are micro courses? Micro courses unique concept है abhipedia की तरफ से, abhimanu IAS की तरफ से। क्यों? इसमें आपसे सिर्फ उतना ही पे करना है आपको, या उतना ही खर्च करना है जितना आपको चाहिए। जैसे नंबर सिस्टम, आपको लगता है number system, permutation combination, these are the difficult topics to do, तो आप सिर्फ इन्हीं का पे कीजिए। Why you have to pay for the whole course? नहीं समझ आया? समझाता हूँ, वेट करो दो मिनट का बस।
चलिए गूगल पर जाएंगे, abhipedia लिखेंगे तो abhipedia चूज एग्जाम करो सबसे पहले। व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक साइड में भी आता है, वहां भी ज्वाइन कर सकते हैं। सिविल सर्विसेज CSAT, देखिए all service subscription, video courses, test courses and microverse. सबसे पहले दस डिजिट का मोबाइल नंबर डालेंगे तो आपको मैं खुद ब खुद कॉल या मैसेज करके कॉन्टैक्ट करूंगा। देखिए जो व्हाट्सएप ग्रुप की बात मैं कर रहा था वो यहाँ से भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। क्लियर, यहाँ से इंक्वायरी जनरेट कर सकते हैं अगर कोई प्रॉब्लम हो, ठीक है। जैसे मैथ एंड मेंटल एबिलिटी की बात करूंगा दोस्तों, हाँ स्टूडेंट्स दोस्तों, तो थ्री थ्री सिक्स नाइन का पूरा है, बट अगर सिर्फ आपको नंबर सिस्टम लेना है जहां से बीस बाईस क्वेश्चन आए थे लास्ट ईयर, तो बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा। तो दस लेक्चर्स हैं, तीन सौ चौबीस रुपये का, नो वेब नोट्स और चार सौ इक्कीस मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन मिलेंगे। अब ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जो है इनको आप टेस्ट के तौर पे भी दे सकते हैं जब आप इनरोल्ड होंगे। और सबसे बड़ी बात, छः मिनट का ट्रायल दिया गया आपको हर माइक्रो कोर्स के साथ, ठीक है। तो अगर आपको नंबर सिस्टम लेना हो तो तीन सौ चौबीस रुपये में सिर्फ आप नंबर सिस्टम भी ले सकते हैं। सपोज कीजिए सिंप्लीफिकेशन, एक सौ चौदह रुपये में सिंप्लीफिकेशन मिल रही है आपको, चार लेक्चर्स हैं इसके, एक सौ सत्रह एम सी क्यू। इसी तरीके से जैसे अगर आप एवरेज नंबर सीरीज कुछ भी करना चाहें, <coughs> इसी तरीके से बेटा जैसे मैं बात करूं, आपके पास logical reasoning and analytic ability है, ठीक है, टू सिक्स फोर सिक्स, जैसे puzzle test two forty five ranking order है, एक सौ तीस स्टेटमेंट कंक्लूजन है, फोर्टी टू डायरेक्शन सेंस एक सौ सत्रह, सिलोजिज्म एक सौ पचास, क्यूब एंड डाइस है एटी सिक्स, कोडिंग डिकोडिंग का वन एटी फोर। तो हर एक चैप्टर का दिया हुआ, ठीक है। जैसे इंग्लिश में कई बच्चों को प्रॉब्लम आती है तो इंग्लिश का भी स्पेशली हमारे पास माइक्रो कोर्स अवेलेबल है। जैसे मैं बात करूंगा चार सौ तेरह रुपये का पूरा बंडल है। अगर आप सिर्फ कॉम्प्रिहेंशन करना चाहें तो थ्री फोर्टी नाइन का है, और वर्ड बिल्डिंग एंटोनिम सिनोनिम करना चाहे फिफ्टी थ्री का। तो प्लीज़ इस मौके को छोड़िए मत, बहुत अच्छा चांस है, फटाफट से करिए और इनरोल हो जाइए। शुरू से अगर आपने नहीं देखा, शुरू से लेक्चर देखिए, आपको पता चलेगा। और शुरू में मैंने पूरे जो हमारा सेशन रहता है, जैसे हमारा वीकली शेड्यूल रहता है, जो भी हमारा बैच में इंफॉर्मेशन रहती है, वो सारी मैंने अपलोड कर दी है, तो प्लीज़ देखिए। सो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आपके फुल कोर्स का, आपके माइक्रो कोर्स का और आपके व्हाट्सएप का, तीनों लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेंगे। Thank you.